चत्रा शहर में दुर्गापूजा के दौरान बड़ी घटना को अंजाम देने के फिराक में जुटे दो शातिर अपराधियों को पुलिस ने हत्यार के साथ गिरफतार किया है स्पी राकेश रंजन को मिले गुप्त सूचना के आधार पर स्ड़ीपियों अविनाश कुमार के नेत्रितों में गठित सदर थाना पुलिस के स्पेशल टीम ने यह कारवाई की है दोनों अपराधियों के गिरफतारी पुलिस अधिक्षक कार्याले के समेब से हुई है गिरफतार अपराधियों के पास से एक देशी पिस्टल विभिन कंपनियों का दो मोवाईल और बाइक जब्त किया गया है SDPO ने बताये कि आदित्य यादव और राहुल कुमार नामक दोनों गिरफतार अपराधी तंडवा थाना शित्र के होने गाउं के रहने वाले हैं दोनों अपराधी घटना को अंजाम देने के पूर्व रेकी करने पहुंचे थे इसी दोरान गुप्त सूचना के आधार पर दोनों को दबोच लिया गया कोई बैदे काग्यात उनके द्वारा नहीं दिखाएगा जो दोव्यक्तिक रफ्तार हुए हैं उनका नाम राहुल कुमार और आधित्य यादव है दोनों टंडवा थाना जिला चत्रा के रहने वाले हैं न्यूज विंक के लिए चत्रा से धर्मेंदर पाठक के रिपोर्ट झाली बैदे काग्यात पाठक के रहने पाठक के रहने पाठक के रहने वाले हैं